ECONOMIC SURVEY क्या होता है और क्यों ये हमारे लिए ज़रूरी है, आइए इसके बारे में हम सब कुछ जानते हैं। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel trail blazer the study point में। बजट से एक दिन पहले ECONOMIC SURVEY पेश किया जाता है। इसमें बीते साल का लेखा जोखा होता है और आने वाले साल के लिए सुझाव रहते हैं। उन्नीस तक इसे बजट के साथ ही पेश किया जाता था। बजट पेश होने से पहले संसद में एक दस्तावेज पेश होता है, उसे ECONOMIC SURVEY या आर्थिक सर्वेक्षण कहा जाता है। ये तो रही ECONOMIC सर्वेक्षण की एक लाइन की परिभाषा, लेकिन ECONOMIC SURVEY होता क्या है, ये कितना जरूरी होता है, इसके बारे में अब हम आसान भाषा में समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आखिर ECONOMIC SURVEY क्या चीज़ होती है। हम उस देश में रहते हैं जहां मिडिल क्लास लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है। हमारे यहाँ ज़्यादातर घरों में एक डायरी बनाई जाती है। इस डायरी में पूरा हिसाब किताब रखा जाता है। साल खत्म होने के बाद जब हम देखते हैं तो पता चलता है कि हमारा घर कैसा चला, हमने कहाँ खर्च किया, कितना कमाया, कितना बचाया, और इसी के आधार पर फिर हम तय करते हैं कि हमें आने वाले साल में किस तरह खर्च करना है, बचत कितनी करनी है और हमारी हालात कैसे रहेंगे। ठीक हमारे घर की डायरी की तरह ही होता है ECONOMIC SURVEY। इससे पता चलता है कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था की हालात कैसे हैं। ECONOMIC SURVEY में बीते साल का हिसाब किताब और आने वाले साल के लिए सुझाव, चुनौतियां और समाधान का जिक्र रहता है। ECONOMIC SURVEY को बजट से एक दिन पहले प्रस्तुत किया जाता है। आखिर ECONOMIC SURVEY को तैयार कौन करता है? वित्त मंत्रालय के अंडर एक डिपार्टमेंट है इकोनॉमिक अफेयर्स। इसके अंडर एक इकोनॉमिक डिवीजन है। यही economic division chief economic adviser यानी सीईए की देख रेख में ECONOMIC SURVEY तैयार करती है। इस वक्त सीईए डॉक्टर कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है। पहला ECONOMIC SURVEY उन्नीस सौ पचास इक्यावन में प्रस्तुत किया गया था। उन्नीस तक इसे बजट के साथ ही प्रस्तुत किया जाता था, लेकिन बाद में इसे बजट से एक दिन पहले पेश किया जाने लगा। हालांकि इस बार ECONOMIC SURVEY बजट से दो दिन पहले पेश हो रहा है। ये कई मायनों में जरूरी होता है। ECONOMIC SURVEY एक तरह से हमारी अर्थव्यवस्था के लिए डायरेक्शन की तरह काम करता है, क्योंकि इसी से पता चलता है कि हमारी अर्थव्यवस्था कैसी चल रही है और इसमें सुधार के लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है। ECONOMIC SURVEY से ही अर्थव्यवस्था का ट्रेंड पता चलता है। इसी के आधार पर सरकार को सुझाव दिए जाते हैं। जैसे पिछले साल के ECONOMIC SURVEY में सुझाव दिया गया था कि अगर भारत को 2025 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर पर 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने की ज़रूरत है।
अब हम जानते हैं कि क्या सरकार के लिए इसे पेश करना ज़रूरी है। ऐसा ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन सरकार ECONOMIC SURVEY को पेश करने और इसमें दिए गए सुझावों या सिफारिशों को मानने के लिए बाध्य नहीं है। अगर सरकार चाहे तो इसमें दिए गए सारे सुझावों को खारिज कर सकती है। फिर भी इसकी अहमियत है, क्योंकि इससे बीते साल की अर्थव्यवस्था का लेखा जोखा पता करता है। पहले ECONOMIC SURVEY एक ही वॉल्यूम में पेश किया जाता था, लेकिन 2014-15 से इसे दो वॉल्यूम में पेश किया जाने लगा। आमतौर पर पहले वॉल्यूम में अर्थव्यवस्था की चुनौतियों पर फोकस रहता है और दूसरे वॉल्यूम में अर्थव्यवस्था के सभी खास सेक्टर्स का रिव्यू होता है। इसके अलावा स्टेटिस्टिकल अपेंडिक्स भी आता है, जिसमें कई तरह के आंकड़े होते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। I hope आप ECONOMIC SURVEY के बारे में कुछ जान गए होंगे। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और लोगों तक इसे पहुंचाएं। जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you, thanks for watching, जय हिंद।